Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Inox Green Energy Services Limited की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। कंसोलिडेटेड और स्टैंडअलोन दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है। क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस पहले हम लोग कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। नंबर लैक्स में दिए गए हैं। इनकम की बात की जाए तो इस बार का जो इनकम है गाइस अराउंड 84 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 60.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 71.3 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 63.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 58.2 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 68.7 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। जबकि एक्सपेंसेस क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत कम हुआ, इसके कारण प्रॉफिट में इंप्रूव किया है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट है कंपनी का इस बार का ट्वेंटी पॉइंट सेवन करोड़ का, पिछले क्वार्टर में टू पॉइंट टू करोड़ का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में टू पॉइंट फाइव करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट कंपनी का हुआ है इस बार का अगर देखा जाए तो 20.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1.3 करोड़ का लॉस है और मार्च 23 क्वार्टर में 1.8 करोड़ का लॉस है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। ईपीएस कंपनी का है जीरो पॉइंट फोर नाइन रुपीज़ का, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में ईयर ऑन ईयर में दोनों में इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रहा है। तो गाइस कंपनी का इस बार रिजल्ट अगर देखा जाए तो क्वार्टर एंडेड में बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ है। फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें, इनकम में 261 करोड़ का, 23 में 290 करोड़ का इनकम में बहुत ज़्यादा डाउन देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 227.7 करोड़ का और 23 में 308 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जबकि एक्सपेंसेस बहुत कम है, इसके कारण प्रॉफिट में रिकवर किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 33.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 18 करोड़ का लॉस है, क्वार्टर जो कि बहुत ज़्यादा यहाँ पे इंक्रीज होता हुआ नजर आ रही है। नेट प्रॉफिट लॉस की बात करें 27.6 करोड़ का प्रॉफिट है, पिछले साल मतलब 23 में 62 करोड़ का लॉस है, जो कि इंक्रीज किया है। ईपीएस 1.01 रुपीज़ का 23 से इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रही है। तो गाइस कंपनी का क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल ईयर एंडेड बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया है, क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज करता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन फाइनेंशियल ईयर एंडेड का इनकम में थोड़ा सा डाउन देखने को मिला था, बट एक्सपेंस कम होने के कारण प्रॉफिट इंप्रूव किया है। फिना स्टैंडर्ड रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम में 78.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 56.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 69 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 53.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 52 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 72.9 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जबकि एक्सपेंसेस क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है लेकिन ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया। बट कंपनी को एक्सेप्शनल आइटम्स में 25.9 करोड़ का खर्च हुआ, इसके कारण कंपनी को लॉसेस है और लॉस जो है आफ्टर टैक्स 76 लैक्स का। पिछले क्वार्टर में 2.9 करोड़ का प्रॉफिट है और मार्च 23 क्वार्टर में 2.6 करोड़ का लॉस है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो डाउन है लेकिन ईयर ऑन ईयर में रिकवर किया है। EPS minus zero point zero two rupees का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में एज इट इज सेम है। तो गाइस कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट अगर देखा जाए तो अच्छे रिजल्ट पेश किया, बस कौन स्टैंड अलोन थोड़ा सा प्रॉफिट में डाउन देखने को मिल रहा है, लॉसेस इंक्रीज करता हुआ नजर आ रही है क्योंकि एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा किया गया था, लेकिन आज फिर भी कंपनी बहुत अच्छी रिजल्ट पेश किया है। अगर हम बात करें गाइस कंपनी के एक्सेप्शनल आइटम्स का, तो देखिए कंपनी के जो एक्सेप्शनल आइटम्स हुआ इस बार का लॉस जो हुआ था पॉइंट नंबर फाइव अगर हम देखेंगे तो आइनॉक्स विंड लिमिटेड जो कि होल्डिंग कंपनी है, इन्होंने एक डिसाइड किया था, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने डिसाइड एक रिजोल्यूशन लिया था टेन फेब दो हज़ार तेईस में और ये अप्रूव किया गया था शेयर होल्डर के द्वारा एनुअल जनरल मीटिंग में, जो कि ट्वेंटी नाइन सितंबर दो हज़ार तेईस में किया गया था मीटिंग था। और इसमें जो है इन्वेस्टमेंट सब्सिडरी में जो इन्वेस्टमेंट हुआ उसमें लॉस हुआ 25.9 करोड़ का और यही चीज़ एक्सेप्शनल आइटम्स में जो है सो शो किया है, रिप्रेजेंट किया है। तो गाइस इसके कारण ही कंपनी का प्रॉफिट में डाउन देखने को मिला है। अगर हम इसके शेयर्स की बात करें one hundred forty point nine five rupees पे आज जो है सो अभी क्लोज हुआ। और गाइस कुछ टाइम कंपनी का जो रिजल्ट है क्लोजिंग से जस्ट कुछ मिनट पहले ही कंपनी के शेयर रिजल्ट पब्लिश किया गया, three point eight two percent का क्रैश करता हुआ नजर आ रही है और वन मंथ में 3.4 परसेंट का प्रॉफिट मिल चुका है और सिक्स मंथ में 123 परसेंट का प्रॉफिट मिल चुका है और वन वीक में 6.5 परसेंट का लॉस मिल चुका है। तो गाइस अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं फ्रेश एंट्री, तो गाइस अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते गाइस तो, तो वेट एंड वॉच कर सकते हैं, आप इसको वेट कर सकते हैं गाइस, इसके शेयर में सपोर्ट आने दीजिए, उसके बाद आप इसमें एंट्री कीजिएगा, क्योंकि सपोर्ट लिया था लेकिन अब कंपनी जो है सो यहाँ से बाउंस बैक कर सकता है, क्योंकि रिजल्ट अच्छी पेश किया तो यहाँ से थोड़ा सा बाउंस बैक करने के चांसेस है। इसलिए गाइस अगर आप इसमें भी एंट्री करना चाहते हैं तो वेट कीजिए, वेट एंड वॉच कीजिए। और अगर ऑलरेडी आप इसके शेयर ले रखे गाइस तो आप इसको होल्ड कर सकते हैं अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं तो, या फिर अगर आप प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं गाइस प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं, अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।